हे गाइस, स्वागत है आपका intraday guide पे और मैं हूं आपका दोस्त Shivansh bhasin. तो आपने जैसे कि थंबनेल देख ही लिया होगा कि मैं आपको बताऊंगा कि आपके पास जो भी शेयर्स हैं, जो भी आप स्टॉक होल्ड करके रखते हैं, वो म्यूचुअल फंड्स होल्ड करके रखते हैं कि नहीं रखते हैं, या कौन से कौन से म्यूचुअल फंड्स आपके स्टॉक्स को होल्ड करके रखते हैं और कितने परसेंट से होल्ड करके रखते हैं। तो ये आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कौन सी ऐसी वेबसाइट है जिससे आप पता लगा सकते हैं और खुद जान सकते हैं कि कौन से म्यूचुअल फंड्स आपके स्टॉक्स को होल्ड करके रखते हैं। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा intraday guide को, तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये आपके लिए मैं वीडियोस बनाते रहता हूँ जिसमें मैं आपको कल के मार्केट में क्या ट्रेड लेना है आपको निफ्टी बैंक निफ्टी पे और कौन से स्टॉक्स में आपको ट्रेड लेना है intraday में, आपको सारे सजेशंस इसमें देता हूँ और वैल्यूएशंस के हिसाब से कौन से सस्ते स्टॉक्स हैं वो आपको सब इस वीडियो में, इस चैनल में बताए जाते हैं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक भी कर दीजिए इस वीडियो को। तो बढ़ते हैं वेबसाइट की तरफ और आपको बताया जाता है कि कौन से कौन से स्टॉक्स आप जो होल्ड करते हैं वो म्यूचुअल फंड्स होल्ड करते हैं कि नहीं करते हैं। हम आए हैं इस वेबसाइट पे। इस वेबसाइट का नाम है valueresearch.com। आपको गूगल में जाके सर्च करना है वैल्यू रिसर्च। आपको जो भी सबसे पहली लिंक मिलेगा आप उसमें क्लिक करेंगे तो आपको वैल्यू रिसर्च की ऐसी वेबसाइट ओपन होते हुए दिख जाएगी। इसमें जब आप ओपन होंगे तो आपको अपना, आप जो स्टॉक होल्ड करते हैं वरना आपको जो स्टॉक पसंद है उस स्टॉक को आप यहाँ सर्च बॉक्स में आप सर्च करिए। जैसे फॉर एग्जांपल के दौर में हम कर लेते हैं DHFL, Dewan housing financial corporation. तो आप देख सकते हैं आपको पहले यहाँ पर फंड्स शो कर रहे होंगे और नीचे आपको स्टॉक्स शो कर रहे होंगे। तो आप स्टॉक पे क्लिक करिए दीवान हाउसिंग। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो एक पेज ओपन होते हुए आपको दिख जाएगा। ये आप देख सकते हैं कि आपको पेज ओपन होते हुए दिख गया। पेज में आखिरी में आइए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा fund houses invested in the stock, कौन से कौन से फंड हाउस ने इस स्टॉक में इन्वेस्ट करके रखा हुआ है और कितने कितने परसेंट से। तो आप यहाँ देख सकते होंगे आपको यहाँ पर शो कर रहा होगा दिसंबर 16, मार्च 17, जून 17, सितंबर 17, दिसंबर 17। हर क्वार्टरली में इन्होंने जो इन्वेस्ट करा है कितने कितने परसेंट से इंक्रीज कर रहे हैं, तो आप देख सकते हैं। पहले बात करें तो जैसे Aditya Birla Sun Life mutual fund, इसने जो इसकी सितंबर 2017 की होल्डिंग थी 0.956% की थी और उन्होंने उनसे इंक्रीज करके 1.51% से इंक्रीज करी है। तो आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में वो लोग अपनी परसेंटेज इंक्रीज कर रहे हैं। तो आप पता लगा सकते हैं कि ये आपके जो मनपसंद स्टॉक्स हैं ये इस म्यूचुअल फंड्स होल्ड करके रखते हैं। कोई और एग्जांपल अगर लेकर देखें तो हम भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लेकर देख सकते हैं, BEL।
तो आप देख सकते हैं जैसे कि BEL का खुल चुका है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स का। इसमें आप नीचे जाएंगे तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर शो कर रहा होगा fund houses invested in the stocks. तो आप वापस देख सकते हैं कौन से कौन से फंड हाउस लोगों ने इन्वेस्ट करके रखा है आपके इस मनपसंद स्टॉक पे। जो भी आपको सर्च करना हो आप कर सकते हैं अपने स्टॉक्स, और कितनी होल्डिंग्स उन्होंने अपनी रखी हुई है और कितने क्वार्टरली क्वार्टरली अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज करके रखे हुए हैं। तो आप इससे अच्छा खासा अपना रिव्यू ले सकते हैं और जान सकते हैं कि आपके स्टॉक्स कौन से फंड्स होल्ड करके रख सकते हैं। आप क्वार्टरली वाइज अगर आप देख सकते हैं कि अगर यहाँ पर क्वार्टरली में जैसे मार्च 17 जब ख़त्म होगा तो वापस आपको यहाँ पर शो करा जाएगा। तो तब आप अपने स्टॉक्स को पसंद करिए उनके हिसाब से। अगर वो लोग अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज करते हैं, 3 क्वार्टर के अंदर रेगुलरली इंक्रीज हो रही है, आप उस स्टॉक में अपने इन्वेस्ट कर सकते हैं और उसके बाद आप उसे 3 महीने के लिए होल्ड कर सकते हैं जब तक वो अपना उसमें स्टेक कम नहीं करते हैं। तो इससे आपको रेगुलर profit भी होगा। और आप सब जानते हैं म्यूचुअल फंड्स बहुत सिलेक्टिवली स्टॉक्स को बाय करते हैं, और अगर बाय करते हैं तो वो देखते हैं कि कौन से क्वार्टरली क्वार्टरली वो अच्छा परफॉर्म करेंगे नहीं कि नहीं करेंगे। तो इसके हिसाब से आप अपना खुद का trade ले सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल में 2 स्टॉक्स बता दिया, आप अपने खुद के मनपसंद स्टॉक्स भी इसमें सर्च करके नीचे की तरफ आप जा सकते हैं तो आपको शो कर देंगे fund house invested in the stock. इसमें आप अपने आप खुद अपने स्टॉक्स सर्च करके अपना profit कमा सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं क्वार्टरली टू क्वार्टरली। और अगर आपको इन्वेस्ट करना हो तो आप साल के भर भर से भी कर सकते हैं। तो अगर आपको इस वीडियो को पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, इस intraday guide को सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियोस देखनी हो तो आप वीडियोस देख सकते हैं। अगर आप intraday में काम करते हैं, आप हर दिन trade करते हैं, तो आप मेरी रेगुलर ये वीडियोस देख सकते हैं जिसमें मैं आपको अगले दिन मार्केट में बताता हूँ क्या trade आपको लेना है और कौन से स्टॉक्स intraday में आपको आउट परफॉर्म करके देंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए मेरे चैनल को। Thank you and happy trading.